राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसे आप लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? National commission for scheduled caste. और आप लोगों से हमेशा कहता हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम चार से पांच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए। अगर आप लोगों ने देखे तो आपको मालूम होगा कि इस तरह के जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनसे आपके एग्जाम में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी आपके संगठन आपको मिल जाएंगे। आज की इस वीडियो क्लास में हम लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बात करेंगे और इसके बारे में हम लोग विस्तार से जानेंगे। और अगर इससे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप लोग बड़े आसानी से उनके जवाब दे पाएंगे। क्या कर पाएंगे? दे पाएंगे। इसे शॉर्ट में आप लोग एन क्या एससी आयोग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एससी आयोग भी कहते हैं, या फिर आप लोग इसे NCSC भी कहते हैं। ये भी याद रखना है आपको। पहले आप देखते थे कि दोनों राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग एक हुआ करता था। आगे चलकर आप देखते हैं कि दोनों में बंटवारा हो गया था। NCSC एक संवैधानिक निकाय है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एक संवैधानिक निकाय है। आप लोगों से पूछ लेगा कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एक संवैधानिक निकाय है, तो बिल्कुल है। और संवैधानिक निकाय कहने का मतलब क्या होता है? संविधान के किसी अनुच्छेद में उस आयोग की स्थापना की बात की गई है तो वो संवैधानिक आयोग कहलाता है, जो भारत में अनुसूचित जातियों के हितों की रक्षा हेतु काम करता है। कौन? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। और भारतीय संविधान का अगर आप लोग अनुच्छेद 338 देखें ना, तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है आपका आर्टिकल 338। यह अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति हेतु कर्तव्यों के निर्वहन के साथ एक राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान करता है, जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से संबंधित सुरक्षा उपायों से संबंधित सभी मामलों की जांच और निगरानी कर सकता है। अनुसूचित जाति और जनजाति से संबंधित विशिष्ट शिकायतों के मामले में पूछताछ कर सकता है और उनकी सामाजिक आर्थिक विकास योजना प्रक्रिया में भाग लेने के साथ सलाह देना देना का अधिकार रखता है। जो शुरुआत में आप देखेंगे इसकी स्थापना हुई थी ना, तो दोनों मिलाकर अनुच्छेद 338 के तहत स्थापित किए गए थे। इसमें पहले आप देखते हैं कि शुरुआत में प्रारंभ में संविधान के अनुच्छेद 338 के तहत एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया गया था। इस विशेष अधिकारी को आप लोग आयुक्त के रूप में नामित किया गया था। फिर आप देखते हैं कि आगे चलकर आपका पैंसठवां संविधान संशोधन होता है। ये कब हुआ था? 1990 की बात है। पैंसठवें संविधान संशोधन अधिनियम 1990 द्वारा एक सदस्यीय प्रणाली को अब बहुसदस्यीय राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग के रूप में परिवर्तित कर दिया गया था। ये बड़े ध्यानपूर्वक आप लोग देखिए, पहले एक इसमें विशेष अधिकारी हुआ करता था, आगे चलकर आप देखेंगे पैंसठवें संविधान संशोधन के द्वारा इसे बहुसदस्यीय बना दिया गया था। और संविधान के पैंसठवें संविधान संशोधन पैंसठवें संविधान संशोधन अधिनियम 1990 द्वारा अनुच्छेद 338 में संशोधन किया गया था। फिर आप देखते हैं कि नवासीवां संविधान संशोधन होता है, ये कब होता है? 2003 की बात है। और इस संशोधन के द्वारा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति हेतु गठित जो पूर्ववर्ती राष्ट्रीय आयोग था ना, उसे 2004 में दो अलग-अलग आयोगों में बदल दिया था। तो यहां अगर आप लोगों से पूछे कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना कब की गई थी, तो आप लोगों को बता दूं कि 19 फरवरी 2004 में की गई थी, 2004 में। और किस अनुच्छेद के तहत इसकी स्थापना है? 338 के तहत, 338 के तहत। और अनुच्छेद 338 ए है ना जो, ये राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। आर्टिकल 338 ए राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के गठन की बात करता है। इसके बारे में आगे हम लोग अगली क्लास में बात करेंगे, ठीक है। अगर हम लोग अब बात करें राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की संरचना की, तो इसमें एक तो अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, तीन सदस्य होते हैं, टोटल पांच लोग होते हैं। अब बात आती है इनकी नियुक्ति की, तो अगर आपसे पूछे कि इनकी नियुक्ति कौन करता है, तो सीधी सी बात है राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति साहब करते हैं। तो इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सीलबंद आदेश के द्वारा की जाती है। अब बात आती है कि कोई आयोग स्थापित हो रहा है तो उसका काम भी तो रहेगा, कोई कोई काम भी तो करेगा। तो आप देखेंगे कि संविधान के तहत अनुसूचित जाति को प्रदान किए गए सुरक्षा उपायों के संबंध में सभी मुद्दों की निगरानी और जांच करना, एससी को उनके अधिकार और सुरक्षा उपायों से वंचित करने से संबंधित शिकायतों के मामले में पूछताछ करना, अनुसूचित जातियों से संबंधित सामाजिक आर्थिक विकास योजनाओं पर केंद्र या राज्य सरकार को सलाह देना। और आपने देखा होगा कि अनुसूचित जाति के लोगों के साथ कहीं कुछ होता है तो सबसे पहले आपने देखा होगा कि अनुसूचित जाति आयोग वहां पहुंचता है, हस्तक्षेप करता है। इन सुरक्षा उपायों के कार्यान्वयन हेतु राष्ट्रपति को नियमित तौर पर रिपोर्ट प्रस्तुत करना इसका काम है। एससी के सामाजिक आर्थिक विकास और अन्य कल्याणकारी गतिविधियों को बढ़ावा देने हेतु उठाए जाने वाले कदमों की सिफारिश करना भी इसका काम है। एससी के समुदाय के कल्याण, सुरक्षा, विकास और उन्नति के संबंध में कई अन्य कार्य करना भी इसका काम है। आयोग द्वारा अन्य पिछड़े वर्गों और एंग्लो समुदाय के सदस्यों में भी अपने कार्यों का निर्वहन उसी प्रकार किए जाने की आवश्यकता है जिस प्रकार एससी समुदाय के संबंध में। इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। आप देखते हैं कि जो पिछड़ा आयोग है ना, पिछड़ा वर्ग आयोग, उसे 2018 में 102वें संविधान संशोधन के द्वारा उसे भी संवैधानिक दर्जा मिल चुका है। आगे हम लोग उसके बारे में जरूर बात करेंगे। और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसका मुख्यालय आप लोगों को नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। और इस किसके क्षेत्राधिकार में आता है? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अंडर में आता है। इसके अगर पहले अध्यक्ष की बात करें तो सूरज भान थे पहले अध्यक्ष इसके। और इसके अगर हम लोग अभी वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो विजय सांपला इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में। और संवैधानिक प्रावधान देख लीजिए, अनुसूचित जाति के उत्थान हेतु अन्य संवैधानिक प्रावधान। तो सबसे पहले अनुच्छेद 15 को आप लोग 15(4 को पढ़िए, तो इसमें अनुसूचित जाति की उन्नति हेतु विशेष प्रावधान को संदर्भित करता है। अनुच्छेद अगर 16(4 ए पढ़ें या 4 का भी लिखा हो सकता है, तो ये क्या कहता है, यदि राज्य के तहत पदस्थ सेवाओं में अनुसूचित जाति का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो पदोन्नति के मामले में भी यह किसी भी वर्ग या पदों हेतु आरक्षण का प्रावधान कर सकता है अनुसूचित जाति आयोग जाति के लिए। अनुच्छेद 17 को अगर आप लोग पढ़ें तो अस्पृश्यता को समाप्त करने की बात करता है। अनुच्छेद 46 पढ़ें अगर आप लोग तो अनुसूचित जाति और जनजाति तथा समाज के कमजोर वर्गों के शैक्षणिक और आर्थिक हितों को प्रोत्साहन और सामाजिक अन्याय एवं शोषण से सुरक्षा करने की बात करता है। अनुच्छेद 335 ये प्रावधान करता है कि संघ और राज्यों के मामले में सेवाओं और पदों पर नियुक्ति हेतु अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के सदस्यों के दावे को लगातार प्रशासनिक दक्षता के साथ ध्यान में रखा जाए। अनुच्छेद 330 और अनुच्छेद 332 क्रमशः लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के पक्ष में पक्ष में सीटों के आरक्षण की बात करता है। जो आप देखते हैं कि विधानसभा और लोकसभा सीट आरक्षित होती है अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए, तो उन्हीं की बात हो रही है। और पंचायत से संबंधित संविधान के भाग 9 और नगर पालिकाओं से संबंधित भाग 9 ए में एससी और एसटी के सदस्य हेतु आरक्षण की परिकल्पना की गई है, जो एससी और एसटी को प्राप्त भी है। आप लोग स्थानीय जो निकाय चुनाव होते हैं ना, उनमें भी आरक्षण की बात की गई है। तो ये कहानी है किसकी? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की। और मुझे लगता है कि अगर इससे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आप लोग उसका जवाब भी दे पाएंगे। और भी किसी आयोग के बारे में बात करनी है, किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम नीचे लिख सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में बात करेंगे, विस्तार से हम लोग जानेंगे।